कुछ टाइम से मैं ऐसी मूवी या सीरीज़ देखना चाहता था जिसे देखकर मैं थोड़ा रिलैक्स फील करूँ। और इस बार कहना पड़ेगा कि नेटफ्लिक्स इंडिया ने थोड़ा सा अच्छा काम किया है, जिसने अपने प्लेटफॉर्म पे ये वाली मूवी रिलीज़ की। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ मस्का मूवी के बारे में, जिसे नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ किया गया है। इसमें कास्ट है Prit Kamani, Manisha Koirala, Javed Jaffrey, Shirley Setia, Nikita Dutta और गेस्ट अपीयरेंस के तौर पर बोमन ईरानी। कहानी पर आते हैं। ये एक कहानी आधारित है पारसी परिवार की, डायना। डायना जिसे प्ले किया है Manisha Koirala ने, जो एक कैफे की ऑनर है, मुंबई में एक कैफे है, उनकी एक ऑनर है। डायना अपने पति रुस्तम ईरानी, जिसे प्ले किया है जावेद जाफरी ने, इनके गुजरने के बाद कैफे जब इनके अंडर आता है तो इतना अच्छे से ये ढंग से परफॉर्म नहीं कर पाती, क्योंकि इनके ऊपर जिम्मेदारी होती है अपने बेटे को भी संभालने की, साथ में कैफे को भी संभालने की। तो ये बहुत सारे आइटम जो होते हैं उस कैफे में से, जो मेन्यू लिस्ट जो होती है उसमें से वो रिमूव कर देती हैं और यही उम्मीद लगाती हैं कि जब इनका बेटा बड़ा होगा, जब ये ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेगा, तो वो ये मेन्यू वापस जो इन्होंने रिमूव किए आइटम वो वापस मेन्यू में लगाए जाएंगे, क्योंकि इसका जो बेटा है रूमी, उसको बहुत अच्छा खाना बनाना आता है। ये जो बन है, बन मस्का, जो इस मूवी का नाम है वो बन मस्का है, एक मस्का बहुत अच्छे से बनाना आता है। तो जब ये टेक ओवर करेगा बिजनेस को तो, तो इसी कैफे को ये उन्हीं बुलंदियों पर लेके जाएगा जो इसके पिता के टाइम पे था, जो उसके दादा के टाइम पे था, या कहेंगे उसके परदादा के टाइम पे जिस बुलंदियों पर था। लेकिन आज की जनरेशन का भी क्या करें, रूमी जिसे अपने बिजनेस में कोई इंटरेस्ट नहीं है, जिसे अपनी लेगेसी में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ये बात नहीं है कि रूमी एक खराब लड़का है, बस उसे ये पता नहीं है कि उसके लिए जो अपनी कल्चर है उसकी क्या वैल्यू है। लेकिन पता होता है, लेकिन उसे एहसास नहीं है। एहसास होता है कुछ टाइम बाद, उसे एहसास दिलाया जाता है। अभी तो वो जवानी के जोश में एक्टर बनना चाहता है और बहुत जल्द फेम हासिल करना चाहता है। तो वो बहुत ट्राई करता है एक्टर बनने की, तो ऑडिशन देने जाता है। ऑडिशन में, हर ऑडिशन में वो फेल होता है, क्योंकि हर कोई यही बोलता है कि उसकी एक्टिंग खराब है। वैसे वो खराब ही एक्टिंग कर रहा होता है। एक पार्टी में उसे एक डायरेक्टर मिलता है जो ये कहता है कि अगर उसकी मूवी में या शॉर्ट मूवी के अंदर कोई इन्वेस्ट करे तो वो उसे ही एक्टर बना देगा, उसे ही मेन रोल देगा। तो रूमी इस चीज़ के लिए राज़ी हो जाता है कि वो उसकी मूवी में या शॉर्ट मूवी में इन्वेस्ट करेगा, पाँच करोड़ का इन्वेस्ट करना होता है। तो ये रुपए वो कहाँ से लाएगा, वो उसके दिमाग में यही आइडिया आता है कि जो रुस्तम कैफ़े है वो उसे बेच देगा। पैसे जिसे प्ले किया शैली शेटिया ने, जो वहाँ पर एक डॉक्यूमेंट्री बना रही होती है उस कैफ़े की, क्योंकि वो बहुत पुराना है, तो वहाँ पर आने वाले हर एक इंसान से उनकी कहानी वो सुनती है, उनके बारे में उसके जो भी पुराने पुराने जो किस्से हैं उनको जानने की वो कोशिश करती है, ताकि वो अपने ब्लॉग में उस बारे में लिख सके। ये सब क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि लास्ट में जो है ये बहुत सारी चीज़ें जो है इन रूमी का जो माइंड जो है वो सही डायरेक्शन में लाने के ये चीज़ें बहुत काम आती हैं। पर्सी जो है ये सारी की सारी चीज़ें रूमी के साथ शेयर करती है कि इस कैफ़े की कितनी पुरानी यादें हैं। रूमी को ये पता होता है कि उसकी माँ ये कैफ़े कभी नहीं बेचेगी। फिलहाल वो किसी खरीदार को ढूंढने की कोशिश भी करता है और जब तक खरीदार नहीं मिलता वो ये काम करता है कि एक्टिंग से ब्रेक लेके वो सोचता है कि क्यों ना कैफ़े को ही आगे बढ़ाया जाए और कैफ़े में काम किया जाए। तो वो कैफ़े में वापस लौट आता है, जिसकी वजह से उसकी माँ बहुत खुश होती है। और वो सारे के सारे जो आइटम जो रिमूव किए गए थे मेन्यू में से, वो वापस के लगाए जाते हैं, फिर वही रौनक वापस आ जाती है। और इस बीच वो पेरिस की जो कहानियाँ उसे वो सुनता है, कैफ़े में जो आ रही रौनक को वापस देखता है, माँ की अपनी खुशी देखता है कि उसकी खुशी बहुत ज़्यादा है, तो उसे एहसास होता है कि इस कैफ़े की कितनी इंपॉर्टेंस है। माँ बेटे का प्यार और एक हल्की सी गुदगुदाने वाली कॉमेडी इसके अंदर जो दिखाई गई है, वो ये पूरी की पूरी मूवी में आपके चेहरे पर एक हल्की सी प्यारी सी स्माइल जरूर रखेगी। साथ ही साथ इसमें एक लव का भी एंगल दिखाया गया है, ट्रायंगल आप कह सकते हो, तो उसको भी इसने दिखाने के साथ साथ में पैरेलल में कोशिश की है। एक माँ अपने बच्चे को कितना प्यार करती है बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन इस मूवी में आपको ये देखने को मिलता है। और अगर मैं पर्सनली बात करूं कि मेरा सबसे ज़्यादा पसंदीदा इसमें सीन कौन सा रहा, तो मेरे लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट जो सीन जो था वो माँ बेटे के बीच में जो प्यार उन्होंने दिखाया गया, उनकी जो बॉन्डिंग दिखाई गई, वो मुझे बहुत पसंद आया। भले ही उसमें नोक-झोंक दिखाई गई हो माँ बेटे के बीच में, माँ बेटे का प्यार दिखाया गया हो, एक माँ का अपने बेटे को डांटना, उसकी गलती होने पर उसे समझाना, ये ये देखने पर यार बहुत एक सुकून महसूस हुआ यार वहाँ पर। अब एक्टिंग की बात करें तो Manisha Koirala ने बहुत ज़बरदस्त एक्टिंग की है। जावेद जाफरी जी को बहुत कम टाइम दिया गया है, लेकिन जितना भी टाइम किया दिया गया है उन्होंने उस टाइम में बेहतरीन काम किया है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा 7.5 आउट ऑफ 10 स्टार। बेशक कईयों को ये पसंद नहीं आ सकती इसकी हल्की स्टोरी लाइन की वजह से, लेकिन एक रिलैक्स माइंड, जैसा मैं चाहता था कि अपने आप को रिलैक्स करना, तो इस मूवी ने मुझे वैसे रिलैक्स किया, वैसा फील करवाया मुझे, तो मुझे बहुत पसंद आई। खैर अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको सबसे ज़्यादा इसके अंदर क्या पसंद आया। अगर नहीं देखी है तो प्लीज़ जाके इसे देखें। आज के लिए बस इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।